मिड रेंज से लेके हाई एंड तक हर कोई सभी अपने ब्लेजिंग फास्ट 90 हर्ट्ज यहाँ तक कि 120 हर्ट्ज से 144 हर्ट्ज के screen refresh rate के बारे में बताना चाहती है। ये सभी अपने आप को दूसरों से अलग दिखाने की कोशिश करती है, पर कभी आपने ये सोचा है कि क्या ये screen refresh rate से ही अलग हो सकते हैं? क्या है ये screen refresh rate? Hello friends, मैं आप सभी का Techno Legend चैनल पर स्वागत करता हूं और शुरू करते हैं एक और नया टेक वीडियो जहां पे आज हम बात करेंगे screen refresh rate के बारे में। यहाँ पे आज मैं आपको बताऊंगा कि screen refresh rate क्या होता है और इससे क्या डिफरेंस आता है। अगर आपके फ़ोन में एक हाई refresh rate है तो उसके कुछ प्रोज भी हैं और कॉन्स भी हैं। अगर प्रोज की बात करें तो जब आप उस स्मार्टफोन पे गेम खेल रहे हैं तो गेम बहुत ही आपका स्मूथ चलता है और कंटेंट वॉच करने में अलग ही मज़ा आता है। एट द सेम टाइम उसमें बैटरी भी बहुत ही जल्दी ड्रेन आउट भी हो जाती है। तो चलिए आज इस वीडियो में हम बहुत ही सीधे और सरल शब्दों में देखते हैं कि refresh rate क्या होता है। अगर आपके स्मार्टफोन पे refresh rate बहुत ही हाई है तो कंटेंट और मोशन स्क्रीन पर बहुत ही स्मूथ दिखते हैं, क्योंकि प्रोसेसर की मदद से हर एक पिक्सल डिस्प्ले को अपडेट करता है। ये काम रैंडमली नहीं होता है। पैनल्स अपने कंटेंट्स को रेगुलर इंटरवल्स में अपडेट करते हैं, जिसे हम refresh rate कहते हैं। फ़ोन की refresh rate मेजर करने के लिए हम देखते हैं कि कितनी जल्दी फ़ोन की डिस्प्ले अपडेट होती है, या तो हम ये भी कह सकते हैं कि कंटेंट कितनी जल्दी स्क्रीन पर रिफ्रेश हो रहा है। इसे हर्ट्ज में मेजर किया जाता है। एक सेकंड में कितनी बार डिस्प्ले रिफ्रेश होता है, इससे हम refresh rate काउंट कर सकते हैं। जैसे 60 हर्ट्ज डिस्प्ले एक सेकंड में 60 बार, 90 हर्ट्ज में एक सेकंड में 90 बार और 120 हर्ट्ज में एक सेकंड में 120 बार रिफ्रेश होता है। Higher refresh rate display content को काफ़ी स्मूथ कर देता है, पर डे टू डे काम के लिए हमें चाहिए 60 हर्ट्ज का refresh rate, जो कि हमारे बेसिक एप्लीकेशंस जैसे फेसबुक, INSTAGRAM के लिए काफ़ी है। और अगर हम कोई कंटेंट भी वॉच करते हैं तो वो भी 24 फ्रेम्स पर सेकंड यानी कि 24 हर्ट्ज के refresh rate पे ही चलता है। पर अगर refresh rate ज़्यादा हो तो इससे आप अगर कोई भी वीडियो वॉच कर रहे हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ लगता है। आप जब पहली बार एक हायर refresh rate वाले फ़ोन को यूज़ करते हो, उसे स्वाइप करते हो या उसमें किसी भी दूसरे ऐप को ओपन करते हो, तो तभी आपको समझ में आ जाता है कि ये फ़ोन बहुत ही अच्छा है और ये फ़ोन काफ़ी स्मूथ भी फील हो रहा है। Refresh rate जितना हाई होगा, एक्सपीरियंस भी उतना ही स्मूथ होगा। और अब तो स्मार्टफोन्स में 60 हर्ट्ज refresh rate स्टैंडर्ड सा हो गया है और 2019 से तो काफ़ी फ़ोन्स में 90 हर्ट्ज के refresh rate और अब तो 120 हर्ट्ज या तो 144 हर्ट्ज refresh rate के स्क्रीन्स भी आने लगे हैं। पर मैं अगर अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बताऊं तो जैसे ही आप एक 60 हर्ट्ज refresh rate वाले स्मार्टफोन से 90 हर्ट्ज वाले स्मार्टफोन पर स्विच करेंगे तो आपको एक मेजर डिफरेंस दिखाई पड़ेगा और आपको एक्सपीरियंस भी अलग ही पता चलेगा। पर जैसे ही आप एक 90 हर्ट्ज refresh rate वाले स्मार्टफोन से 120 हर्ट्ज वाले स्मार्टफोन पर स्विच करेंगे तो आपको वो मेजर डिफरेंस का पता नहीं चलेगा। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि जब भी आप ये 90 हर्ट्ज या 120 हर्ट्ज वाले refresh rate के स्मार्टफोन्स यूज़ करेंगे तो उससे आपका बैटरी ड्रेनेज बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। ये कहीं ना कहीं 10 से 15% तक भी बढ़ सकता है।
पर वहीं इस हायर refresh rate में गेम खेलने का तो मज़ा ही अलग है और अगर आप कोई कंटेंट वॉच करते हैं तो वो आपको सुपर स्मूथ दिखता है। और अगर चाहे आप किसी भी डिस्प्ले की बात कर ले, चाहे वो I P S L C D हो, एमोलेड हो या सुपर एमोलेड हो, हर कोई इस हाई refresh rate को सपोर्ट करता है। और आने वाले सालों में ये हायर refresh rate काफ़ी नॉर्मल हो जाएगा और सभी फ़ोन्स में ये हायर refresh rate हमें देखने को मिलेंगे। तो आप मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आप मुझे इस वीडियो के बारे में कोई भी सुझाव देना चाहते हैं या कुछ भी और पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं। अगर आपको screen refresh rate के बारे में और भी कोई सवाल है तो आप नीचे कमेंट्स में लिख सकते हैं, मैं आपको जल्द से जल्द जवाब देने की कोशिश करूंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मुझे इससे और भी अच्छा कंटेंट बनाने का मोटिवेशन मिलता है और इस वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता ही है दोस्तों। और हाँ, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को SBSCRIBE नहीं किया तो नीचे दिए गए लाल SBSCRIBE के बटन को दबाकर मेरे चैनल को SBSCRIBE कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको मेरे चैनल के रेगुलर वीडियो अपडेट्स मिलते रहे, क्योंकि मैं इसी तरह के टेक वीडियोस आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक और नए टेक वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।